जैसा कि आप सुभी को पता ही होगा कि आड लाइब के अंदर मैंने 10 यर्स की जन्नी में नी कम्लिट कर लिए है जैसा क्लास मेरा 1 लेक्चर चार और मैं मैं मेरा लेक्चर स्टार्ट कर दा मैंने फॉर्स लेक्चर और मेरा लेक्चर स्टुडेंट्स के मैंसेज इस आए बुले सर आपको पता ही हो कि आप लाइफ के 10 years complete करने जावें इस sector के अंदर तो सर हम चाहते हैं कि आप एक video lecture ऐसा बना के दो कि जिसके अंदर आप बताओ कि भी आपके life के 10 years की जरनी किस तरगी रही आपने कौन कोजी चीज़े प्रेस करी कैसे कैसे students पढ़ाएं आपने अपने इस nation को क्या दिया इस society को क्या दिया तो बस आज कुछ उनी students के demand के उपर आज एक lecture में प्रजेंट करने जा रहा हूं लेक्चर के अंतर में मेरी थोड़ी सी स्टोरी बताओंगा मेरी विलाइफ में कौन परास देक्षाएं क्वें है मेरी लाइफ में भी मुझे यहां दहा पहुषने में मैंने भी क्या क्या चृगल करी ogóle करीए कुछ ऐसे छीजां आपको मालब पड़ेगी सभी बच्चों को मेरे कि लाइफ के अंदर आपको success होना है अगर लाइफ के अंतर हमें success लेनी है अगर हमें किसी इक goal पर जाना है अगर हमें हमारा goal अच्चुग करना है तो चली मैं स्टार्ट करता हूं कुछ मेरी स्टैठी अब ही मुझे याद है जब मैं इस्कूल डेउस में पड़ता था तो मुझे भी मेरे टीचर्स पूछा करते थे जैसे कि हमें पूछा करते हैं आज What do you want to become in your life? तब मैं भी आंसर दिया करता था, Sir I want to become a good teacher, good educator. तब क्लास के निदर बहुत सारे बच्चे बैठे होते थे, 70-80 की strength होती थी, सभी बच्चे अपने एक goal बताते थे, पर उसमें ते कुशी बच्चे ऐसे थे जो बोलते थे, I want to become a good teacher, I want to become a educator. पर मेरा आंसर अलग आता था, बहुत सारे लोग गोलते थे, I want to become a teacher, पर मैं teacher के आगे एक word लगाया रखता था, I want to become a good teacher, यानि मैं एक बहुत भी प्रॉपर एड्विएटर बनना चाहता हूं, के एक इस nation को, इस society को बहुत सारी कुछ अच्छे चीज़े देना चाहता हूं, और ऐसा मेरी life के अंदर, 10 years के अंदर मैंने बहुत सारी चीज़े ऐसे की, बहुत सारी student को prepare करा, more than 7,000-7,500 student को अभी दख पढ़ा लिया, मैंने 10 सल के life में मेरी, more than 10 स्कूल के अंदर मैंने मेरी सर्विस पर्स्यू करी, अलग-अलग सेक्टर के अंदर, अलग-अलग जगे जाकर मैंने lectures लिये, बहुत सारी government स्कूलों के अंदर, जाकर मैंने पढ़ाया हूं, वहाँ पर मेरी सर्विस दी, बच्चे किस हालत में बच्चो को क्या अकॉन को सी चीज़ों की जरूत है, उसके लिए मैंने तयार किया, तो वो सभी experience मेरी life के लिए बहुत ही अच्छे experience रहें, पर जब मुझे भी मेरा goal SEO करना था तो उसमें मुझे भी बहुत सारी struggle face करनी पड़ी थी, कि जैसे कि मैच अब 10 पासवर्ट होके निकला अच्छे percentage साथ 11-12 के अंदर commerce लिया, commerce में अच्छी field के बाद मैंने engineering जोइन करा और BCA जोइन करा, उसके पाद M.C.A करा, B.A.D. करा भी clear ऐसी बहुत सारी और अभी इन future में बहुत सारी चीज़े करना चाहता हूं क्योंकि एक education एक ऐसी चीज़े जिसका कभी कोई end ही होता है आप जितना इसको expand करोंगी उतना ही आगे बढ़ता जाएगा और life के अंदर अगर success अगर लेनी अगरी यह था जब मैंने education sector के अंदर मेरा first step रखाता हूं 13 बच्चों की batch, 4 बजे का lecture, class के अंदर एक chalk और dust लेकर enter हूँ तब मेरे face के अपर बिल्कुल fear नहीं था, बिल्कुल डर नहीं था, बने मैं life के अंदर really आपको बता रहूं कि मेरे life में बिल्कुल मुझे डर नही मुझे मेरे career को बहुत ही bright बनाना है, बिल्कुल बिल्कुल डर नहीं थीकरा था मेरे face पर, मैं गया class में, class में जाके बच्चों बच्चों बच्चे से पढ़ाया हूं, proper 2 बंटे का lecture लिया, मैंने 4 to 6 का 2 अकांट का पहला lecture, clear है, और वहीं बच्चों के 13 में से 11 बच्चों मुझे कल message किया, okay, कि सर याद होगा, I think, वो दी, clear है, कि I think 17 में 2010 को आपने, क्या करा था, हमारा पहला lecture स्टार्ट करा था, और तब से लेकर आज, 17 में 2020 के अंदर, आप आपकी लाइव के 10 years complete करने जा रहा हूं, तो सर आपकी लाइव का, जो 10 years का आप पर experience रहा हूं, उसक तो मैंने भी मिली life को, जब मुझे भी एक success सही थी, तो मैंने भी मिली life के अंदर, बहुत सारी चीज़े sacrifice की हैं, मेरे पास भी कुछ प्रॉब्स होए थे, मुझे याद है अभी एक scene, के 8 standard के अंदर, मैंने एक demand की थी, मेरे पापा को, I want to purchase my own bicycle, मेरे पापा ने मुझे कहा पापी था, जैसे कि हमारे पेरेंट्स हमें बोला करते हैं, कि पेटा, अगर तु इतने percent लाएगा, तो मैं तुझे ये लाकर दूँगा, वो लाकर दूँगा, पर मेरे फादर मतने मुझे ये नहीं कहा था, उन्हें बोला ताब बस, बेटा, मैं तुझे लाकर दूँगा पर मैंने उस टाइम मेरे फादर को एक शीज बोली थी, कि पापा ये cycle में लाना चाहता हूँ, पर मैं मेरे खुद के पैसे से लाना चाहता हूँ, ये हैं कि मैं लाओंगा सही, पर मैं मेरे खुद के पैसे से लाओंगा, मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूँ, कि जिससे आपको पापा की पॉकेड मनी आती थी पापा पॉकेड मनी दिया करती थी वह पैसे को बचा कर त्या कर आदा साइकल पर्चेस की ती और वह मेरी लाइब के सबसे पहली एक सक्सेस ही मभू हो सकता हूं कर दो शाइकल को में पहले तकी और उस चीज़ को मैंने इतना क्यर रखी ना कि मुझे अभी भी याद है कि जब तर मैं 12 मं थाना तब तर हूँ साइकल को मैंने संभाल के रखा मुझे रखा था मुझे उसको यूज करें प्रॉपर यह सब चीज़े तो ऐसी कुछ चीजे जो होती आपकी जिन्दगी अंदर आपको याद रहती है तो वही ऐसी कुछ चीजे हैं मेरी सक्सेस के लिर्केट जो मैं बताना चाहता हूं आपको उसके बाद जो मैंने कॉलेज के सेकेंड इर में मैंने स्ट्राइब रखा तब कुछ अंदर से इसी सब चीजे थी कि अपने एक्टिर बन पाएंगे के नहीं कितने सारे बच्चों पड़ा पाएंगे के नहीं अंदर का जो फिय रहे वो निकलेगा के नहीं बाहर मैं अच्छा मैरा देपाँगा के नहीं इसी बहुत सारी मुझे टराय करती हीं अंदर से आप तब कभी-कभी मुझे फिल हो था था पर बोलता है ना कि अगर आप हंड बीज़र भी 100% मिलता है और ये रिज़र मुझे फाइनली मिला भी था 2011 के अंदर जब मेरी 1st batch को मैंने पढ़ाया था और पूरी की पूरी बैच ने जब 100% रिज़र साथ पास आउट हुए थे तब ये चीज़ मुझे रियलाइज हुए थी उसके बास थे मैंने एच्विशन सेक्टर को जॉइन करा फिल्ड के अंदर आया बहुत सारी स्कूल में पढ़ाया मोर देन 10-12 स्कूल में पढ़ा दी हैं मोर देन 7,000-7,500 जितने स्टूट्न को मैंने पढ़ाया हुआ हैं आज कापी सारे स्टूट्ट्ट बहुत सारी अलग सेक्टर में काम कर रहे हैं तो यही चीज है कि अगर आप किसी चीज को आप सोचते कि मैं हंडीड परसन दोंगा तो आपको रिजर्ट पाइनलरी क्या मिलने वाला है 100% मिलने वाला है तो आपको वी सबी स्टूरेंस को मैं चीज बोलना जा रहा हुँ कि बढ़ा हो सिक्वा सब्सक्राइब करें कि अब आपका फुली 100% दो कि आपको जो रिजल मिलने वाल रहे हो रियली आपको 100% मिले गाई क्योंकि आपने आपकी पूरी एपट्स लगाई है तो सामने आपका जो रिजल्ट हो हमेंसा क्या आएगा पॉजिटिव आएगा तो उसी लगन से आपको क्या घाना है जिन्दगी पर काम करते रहो सकसेस रियली आपके पास सामने साएगी किसी भी चीज चीज के पिज़े जब आप लग जाते हो ना तो रियली उसका जो भी रिजल्ट है वो आपको सामने साके मिले गई मैं भी लाइक में कभी-कभी फैल हुआ था कभी-कभी ऐसा था कि मैंने भी चीज सोची थी कि मुझे यह मिलना चीए पर वो मुझे नहीं मिल पाया था मैंने भी एक्सपेटेशन रखी थी कि 10 के अंदर मेरे रिजल्ट इतना आना चीए जिन्दगी के अंतर सभी चीज आपको जो मिली है उसमें संतोज रहूं उस चीज में सैटिस्क्राइशन रखाओ आपको रिजल्ट इने वाला है तो क्या ऐसा था कि मेरे 2% 5% कम आए तो मेरे लाइफ स्टॉप नहीं लाइफ कभी कोई एंड नहीं होता है लाइफ कभी स्टॉप नहीं होती है बहुत परसेंटेश कम आए हाई आए जिन्दगी हमारी चलती रहेगी हमें जो करना है पाइनली हमें वह करना ही होगा क्योंक कि हम जीश्च के लिए बने ना वो चीश हमें मिलने वाले है जब मैं भी छोटा था तब मैं भी पढ़ाई में थोड़ा सा वीक था मैं भी मना करता था मेरी सिश्टर को मना करता है नहीं भी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा क्योंकि टीचर मुझे मारती है मुझे अच्छा नह कि जो टीचर्स मुझे पढ़ाया करते थे उनी टीचर के बच्चे को आज मैंने पढ़ाया हुआ है और उनी के बच्चे आज मेरे पास बढ़ रहे हैं तो इसे बड़ी अच्विमेंट हमारी लाइप में बहुत सब्सक्रान नहीं हो सकती है लियर है तो अगर आप किसी भी चीच को अगर इस तरह अगर करेंगे आपकी लाइप में तो आज इस दिन के ऊपर मैं आप सभी बच्चों को यहीं इंडिगेट करना चाहता हूं कि पेटा हो सके वहाँ तक आप क्या करें आपका 100% दीजिए हर एक काम के अंदर जिस फिल्ड में आप गए हैं उस फिल्ड के अंदर आपका 100% दीजिए सक्सेस आपको हरे को definitely मिलेगी और हो सके वहाँ तक अपने खुद के हिसाब से कुछ कीजिए हमेशा अपना नाम करने की कोशिस कीजिए किसी के अंदर में हम लोग काम सुपन नहीं वाले हैं पर वहाँ पे भी ऐसा सूचिए कि हमें हमारा नाम कैसे करना है जैसे कि मैंने आप लोगों काफी बार लेक्चर में गुला हुआ हैं मैं हरे बच्चो बताता भी हो कि जिन्दगी के अंदर अपना नाम करों अपनी वैल्यू क्रियेट करों और यही चीजिए में मेरे बच्चो को सिखा रहों क्लियर है कि आप किसी की वैंडर में काम करोगी बड़ी कम्प्री में काम करोगे तो इस तरह काम दो आपका 100% effort दो success तो आपको मापे definitely मिठेगी clear है अपना नाम करो अपनी खुद की goodwill create करो अपनी खुद की पैचान create करो clear है तो यह समझे आपको life के अंदर face करनी होगी life के अंदर बहुत सारी चीज़े ऐसी होगी जो sacrifice करनी होगी आप सभी को मैंने भी खाफी शारी चीज़ें सेटेस की हैं, गर के अंदर कभी कोई सोशेल फॉंक्षन होता था, दूसरे दिन मेरी एक्साम होती थी, तो उस चीजों को मैं सेट्रिपास करता था, तो लाइब के अंदर अगर सक्सेस चाहिए बिठा तो आपको बहुत सारे चीजों करना होगा क्लियर है क्योंकि ये सक्रिपाइस कुछ समय का है पर जिस दिन हम लोग सक्सेस ले लेंगे न उस दिन हमें इस सब चीजे सक्रिपाइस याद आएंगे अभी मैं तो आपको बोला हूँ कि अभी भी मैं 10 years के मेरा करियर कर चुका हूँ बहुत सारी achievement मिली भी है फिर भी मैं तो अभी आपको बोलता हूँ कि मेरी life के अंदर मैंने only for 5% चीज गेंग करी है अभी भी 95% चीजे बागी है और जब तक मैं इस जर्नी के अंदर रहूँगा जब तक मैं इस जर्नी को मैं enjoy करूँगा clear है तब तक मैं क्या रहूँगा मेरा 100% दूँगा clear है तो हम में सा लाइफ के अंदर एक चीज़ याद रखिया है कि अगर आपको successful बनना है तो हम में सा आप क्या कीजिए आपका 100% दीजिए क्योंकि अगर आप 100% दीए तो सामने दुज़र भी आपको क्या मिलेगा उसका definitely sure 100% ही मिलेगा okay तो बस आज आपको यही मैं मैसेज देना चाहता था कि लाइफ के अंदर ऐसा कुछ काम कीजिए अपनी खुद की goodwill create कीजिए अपनी पैचान खड़ी करों सभी बच्चों को मैं यही मैसेज दे रहा हूं कि हो सके वहां तक इस तरह कुछ काम करें कि हमारे mother father हमारे parents हमारे nation हमारी society इस अभी का क्या हो नाम हमारे teachers हमारे जो side में रहने वाले जितने ही friends है एक ऐसा motivation बनजाओ लोगों के लिए क्लियर है कि लोग आपको पॉपी कर रहे हैं जिन्दिघी में ऐसा बनओ के लोग आपको पॉपी करें ना कि आप किसी को फालॉ करें क्लियर है तो लाइफ को अगर आपको जीना है तो इसी तरह हमें लाइफ को जीना होगा बहुत सारी चीजों को हमें सैक्रिफाइस करना होगा और जितना हो सके हो उसमें हमें क्या करना है हमारे काम के अंदर हमारे वर्थ के अंदर हमें क्या करना है पुली एफट देनी है क्य दिन हम भी किसी बड़े पाइदान पर बैठे होंगे और आप लोग मुझे बता रहे होगे दिखिए सब आपने बूला दा ना और हमने यह एक्षिवर के दिखाये हुआ है डेफिनेटली मैं उस दिन का वेट कर रहा हूँ क्लियर है तो आप सभी को यह लेक्षर मेरा थूड़ा सा पसंद आया होगा मेरी यह स्पीच आपको पसंद आई होगी क्लियर है चलिए तिल रेन बाय एंड टेक केर